नमस्कार मैं राजबोन आप देख रहे हैं बिहारी नियूज बिहार का कोरोना अपडेट आज 24 अगस्त का जारी हो चुका है जो नए आकरे स्वास्त विभाग ने जारी किये हैं वो पूरे बिहार के लिए थोड़े रहत बढ़े हैं क्योंकि काफी समय के बाद बिहार में न हो चुकी है एक लाग 23,383 पर लेकिन यह भी ध्यान रखना होगा कि इन में से लगबग एक लाग मरीज ठीक हो चुके हैं एक नजर पहले यह डाल लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में किन जीलों से कितने नए संक्रमित मरीजों की पैचान हुई है उस पर अरया 13 अरवल 9 औरं गया 54, गोपाल गंज 2, जमूई 11, जिहानवाद 35, कैमूर 6, कटिहार 33, खगडिया 9, किसन गंज 13, लकिसराय 18, मध्यपूर 29, मधुबनी 34, मुंगेर 4, मुजफरपूर 75, नालंदा 34, नमादा 8, पतना 225, पूर्निया 36, रोहतास 44, सहर्षा 65, समस्तिपूर 34, सारं 27, सिवहर 20, सिता मड़ी 29, सिवान 18, सुपॉल 28, वैसाली 21, वैस्ट चंपारन 51, इस तरह पिछले 24 गंटे में पूरे बिहार से 1227 नहीं संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है, स्वास्त विभाग ने जीले वारा आकराज जारी किया है पिछले 24 गंटे का तो उस पर आप नजर डाल पाएंगे कि केवल पटना वो जीला है, जहां पर नए मरीजों के मिलने की संक्या 100 से जादा है, अलांकि वहां 200 से जादा है, अन्य था कोई ऐसा बिहार का जीला नहीं है, जहां पिछले 24 गंटा में मामला 100 से जादा काया हो, हर जगा 100 से कम के आकरही सामने आया है, वहीं गोपाल गंज में तो मात्र दो संक्रमीत मरीजों की पहचान की गई है, जो अच्छी ख़बर है बिहार के लिए, तो बिहार फिलहाल कोरोना से जीता हुआ नजर आ रहा है, अगर बात करें बिहार के में मौजूद अभी के एक्टीव कैसेस की, तो उनकी संगिया 22,000 के आस चुका है, तो यह एक बड़ी खबर है बिहार के लिए, कि एक लाख लगतार जा चोड़े है प्रतिदेन बिहार में, उसके बावजूद मामलों में भारी कमी आ रही है, तो यहां कहा जा सकता है, और इसमें कोई दोराय नहीं है, कि बिहार कोरोना से लड़ रहा है और जीत भी रहा है, तो बिहार इस कोरोना से जीत जाए, जल्द से जल्द जीते, इसके लिए जरूरी है कि आप जो भी अब तक सोसल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं, मास्क का उपयोग कर रहे हैं, सुरक्षा के जो मानक है, कोवीड-19 से बचने का उसका जो भी आप उपयोग कर रहे हैं, और इस्तमाल कर रहे हैं, उसे लगतार अभी जाड़ी रखे ताकि बिहार पूर्ण रूप से कोरोना से मुक्त हो जाए, तो खुद की सुरक्षा करें और बिहार को सुरक्षित बनाने में स्वयोग करें, फिलाल के लिए इतना ही खबरों में बने रहने के क्यारी ने धन्यवाद